तो जैसा कि स्टूडेंट आप लोग देख पा रहे कि सारे प्रश्न आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट एंड आप सभी के सारे प्रश्न प्रीवियस ईयर से। तो चलिए स्टूडेंट आज की इस क्लास को स्टार्ट करते और आज के क्लास से आप सभी को बहुत कुछ सीखने को मिलने वाला है कि आप लोगों के 2019 वाले एग्जाम में जो प्रश्न पूछे गए हैं वो किस लेवल के प्रश्न पूछे गए हैं और आप सभी के आने वाले जो एग्जाम है उसमें आप सभी को किस लेवल का प्रश्न पूछा जाएगा, ये जानना आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, जो कि आज की इस क्लास में आप सभी को सारे चीज़ पर डिस्कस करने वाला हूँ। तो चलिए स्टूडेंट पहले प्रश्न की ओर बात करते हैं कि आप सभी का पहला प्रश्न क्या पूछा गया है। पहला प्रश्न करा कि निम्नलिखित में से क्या सबरीमाला में बाघ संरक्षित स्थान पर स्थित है, कहां पर स्थित है? तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का पेरियार, ऑप्शन नंबर फोर आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं। आप सभी का अगला प्रश्न है कि यकृत के संचालन के लिए बड़ा रूप से लगाया गया बल क्या है? यकृत के संचालन के लिए बड़ा रूप से लगाया गया बल क्या है? तो प्रयास हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर थ्री आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न को और बात करते हुए सारे प्रश्न 2019 वाले एग्जाम में आरपीएफ 2000 यहाँ पर 2019 के एग्जाम में सारे प्रश्न पूछे गए और आप सभी को आज के लेवल देखने को मिलेगा कि आप सभी के एग्जाम के लेवल क्या होते हैं और आप लोगों की प्रिपरेशन किस लेवल पर है, ठीक है ना। तीसरा नंबर प्रश्न है कि कारखाना अधिनियम 1881 किसके कार्यकाल में पारित किया गया था? कारखाना कारखाना अधिनियम 1881 किसके कार्यकाल में पारित किया गया था? तो तीसरा का हो जाएगा आप सभी की रिपन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। ये रिपन के कार्यकाल में प्रारंभ किया गया था, पारित किया गया था। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं। आप सभी का अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न कर रहा है कि भारतीय खेल पर प्राधिकरण एस ए टी की स्थापना कब हुई थी? तो भारतीय खेल प्राधिकरण की स्थापना की बात करते तो फोर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, यानी कि उन्नीस सौ चौरासी में किया गया था। ऑप्शन नंबर फोर आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं। अगला प्रश्न आप सभी का कि आ, मसाई जातियों निम्नलिखित में से किस देश में है? मसाई जातियों की बात करते हैं कि निम्नलिखित में से किस देश में हो जाती है? तो फाइव का राइट आंसर हो जाएगा केन्या, ऑप्शन नंबर फोर आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा, केन्या में हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं। सिक्स नंबर प्रश्न क्या पूछा जा रहा है, ध्यान दीजिएगा कि भारतीय प्रेस के मुक्तिदाता के रूप में किसे जाना जाता है? भारतीय प्रेस के मुक्तिदाता के रूप में किसे जाना जाता है? तो सिक्स का राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का चार्ल्स मेटकॉफ हो जाएगा। ऑप्शन नंबर थ्री आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं। उससे पहले स्टूडेंट आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप सभी को कंटेंट और क्लास अच्छा लग रहा है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसा मोस्ट इंपोर्टेंट क्लास स्टूडेंट आप तक सबसे जल्द पहुंचते रहे। चलिए सेवन नंबर प्रश्न कर रहा है कि राउरकेला स्टील प्लांट कहां पर स्थित है? और आप सभी के ऐसे भी प्रश्न एक से दो एग्जाम में पूछे जाएंगे और पूछा भी गया, आप लोग देख पा रहे हैं, ठीक है ना। तो राइट आंसर हो जाएगा ओडिशा में, ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं। आप सभी का एट नंबर प्रश्न है कि सर्विस शब्द निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? तो सर्विस शब्द की बात करते तो एट का हो जाएगा वॉलीबॉल से हो जाएगा, वॉलीबॉल आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते नाइन नंबर प्रश्न है कि हिमालय फ्रास्टल फॉल्ट शिवालिक को अलग करता है। तो नाइन का राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का भारत के महान मैदान हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फोर। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट आप सभी का अगला प्रश्न क्या है, ध्यान दीजिएगा। <clears throat> दस नंबर प्रश्न की ठोस कोण की इकाई क्या है? ठोस कोण नहीं, यहाँ पर ठोस कण होना चाहिए, ठोस कण की इकाई क्या है? तो दस का हो जाएगा आप सभी का steradian, steradian option number three आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं ग्यारह नंबर है कि H F old old letters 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 a bunch of of letters किसके आ, किसने लिखा और प्रकाशित किया है? तो ग्यारह का हो जाएगा ऑप्शन नंबर आप सभी के Jawaharlal Nehru, option number D आप सभी का या फोर आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते बारह नंबर है कि वरई हामिनेस रिपोर्ट 2018 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा देश 2018 में पहले स्थान पर है? तो बारह का राइट आंसर हो जाएगा फिनलैंड, आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं आप सभी का अगला प्रश्न तेरह नंबर कि एसिन किसे कहते हैं? तो एसिन के बात करते हैं कि एसिन किसे कहते हैं, तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का सुगंधित हाइड्रोकार्बन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं आप सभी का अगला प्रश्न चौदह नंबर कि भारत के संविधान में अनुसूचियों की संख्या कितनी है? तो भारत के संविधान में अनुसूचियों की संख्या की बात करते चौदह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो यानी कि बारह हो जाएगा, बारह आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा।
अगला प्रश्न है कि मंगल मंगल और बृहस्पति के बीच सूर्य की परिक्रमा करने वाला खगोलीय पिंड क्या है? तो इसके बीच परिक्रमा करने वाले खगोलीय पिंड की बात करते तो पंद्रह का हो जाएगा आप सभी का, यहाँ पर हो जाएगा <clears throat> यहाँ पर हो जाएगा आप सभी के क्षुद्र ग्रह हो जाएगा। ऑप्शन नंबर दो आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते सोलह नंबर की भारत का संविधान भारत के रूप में वर्णित करता है। तो सोलह का हो जाएगा ऑप्शन नंबर आप सभी के सम, साम्यवादी, ऑप्शन नंबर बी are to आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है कि राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2000 के तहत एक खिलाड़ी द्वारा उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए प्रदर्शन के लिए तौर पर दिए जाते हैं। कितने दिए जाते हैं? तो seven point five seven point five seven point five lakh रुपया दिया जाता है। यहाँ पर यहाँ पर ऐसे रहेगा सेवन पॉइंट फाइव लाख रुपया दिया जाता है, ठीक है ना। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं। <clears throat> अठारह नंबर प्रश्न है कि सरकार द्वारा किसानों को उनकी फसलों के लिए पूर्व घोषित मूल्य मूल्य क्या है? अठारह का हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर ऑप्शन नंबर हो जाएगा आप सभी का न्यूनतम न्यूनतम समर्थन आ, समर्थन मूल्य हो जाएगा, न्यूल ग्राम न्यूल ग्राम समर्थन मूल्य हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं उन्नीस नंबर है कि तवा नदी जो नदी की सहायक नदी है तथा जताय पर स्थित है, तो राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस का ऑप्शन नंबर थ्री यानी कि नर्मदा हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं ट्वेंटी नंबर की निम्नलिखित में से किस जीडीएम का भूल भूल उत्पत्ति और मूल संरचना समान है लेकिन उनके कार्य भिन्न है। ट्वेंटी का हो जाएगा उसी के विषम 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 धानी जीवाश्म हो जाएगा। ऑप्शन नंबर थ्री आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न द्वितीय अंग अलंग मैसूर युद्ध किस समझौता के तहत समाप्त हुआ है? ट्वेंटी वन का हो जाएगा उसी का मैंगलोर समझौता, ऑप्शन नंबर ए आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न ट्वेंटी टू नंबर की संसद भवन स्थानीय क्षेत्र विकास योजना वर्ष में शुरू की गई थी, कितने वर्ष में शुरू की गई थी? तो 22 का हो जाएगा उन्नीस सौ तिरानवे, यानी कि ऑप्शन नंबर दो आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न 23 नंबर की हड़प्पा सभ्यता का सर्वाधिक मान्यता प्राप्त काल है, तो 23 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी पच्चीस सौ ईसा पूर्व से लेकर सत्रह सौ ईसा पूर्व हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में सम्राट अशोक की वह पत्नी पली कौन थी, पत्नी कौन थी जिन्होंने प्रभावित किया था, जिन्होंने जिन्हें उन आ, उसको प्रभावित किया था। 24 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी कानू वाली वाकई थी, ठीक है ना। तो जैसा कि स्टूडेंट आप लोग देख पा रहे कि सारे प्रश्न आप सभी के लिए काफी इंपॉर्टेंट एंड एग्जाम ओरिएंटेड लिया गया है। तो आप सभी से एक ही रिक्वेस्ट है कि आप लोग इस क्लास को एंड तक देखिएगा, क्योंकि सारे प्रश्न आप सभी के लिए सिलेक्टेड लिए गए हैं। तो चलिए स्टूडेंट आज की इस क्लास को स्टार्ट करते हैं आप सभी के पहले प्रश्न के साथ कि आप सभी का पहला प्रश्न क्या पूछा जा रहा है। पहला प्रश्न कह रहा है कि हीराकुंड बांध किस राज्य में स्थित है? हीराकुंड बांध किस राज्य में स्थित है? तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का उड़ीसा में स्थित हो जाएगा। और आज की इस क्लास में स्टूडेंट आप सभी के लिए 100 प्लस एमसीक्यू क्वेश्चन लिया गया है और वो भी आप सभी के आज की इस क्लास में वन लाइनर क्वेश्चन लिया गया है। और आप सभी के वन लाइनर क्वेश्चन करने का बेनिफिट ये मिलने वाला है कि आप लोग कम से कम समय में अधिक से अधिक क्वेश्चन को कवर अप कर पाएंगे, ठीक है ना। जो कि सारे प्रश्न आप सभी के 100 प्लस प्रश्न जो आप सभी के सिर्फ पंद्रह से दस से पंद्रह मिनट में मैं कवर अप करवा दूंगा, ठीक है ना। अगला प्रश्न आप सभी का कि स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? तो स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल की बात किया जाए तो सी राजगोपालचारी हो जाएंगे। अगला प्रश्न है कि टेलीफोन का आविष्कार किसने किया था? तो टेलीफोन के आविष्कार की बात करें तो अलेक्जेंडर ग्राहम बेल आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं। आप सभी का अगला प्रश्न है कि महात्मा गांधी ने साबरमती आश्रम की स्थापना कब की थी? जो आ, महात्मा गांधी ने साबरमती आश्रम की स्थापना कब किया था? तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का 1916 में साबरमती आश्रम की स्थापना किया गया था। अगला प्रश्न है कि चोरी चोरा कांड कब और कहां हुआ था? तो चोरा चोरी कांड की बात करें कि कब और कहां पर हुआ था, तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का 4 फरवरी 1922 को हुआ था। ये चोरा चोरी कांड की बात करें तो गोरखपुर उत्तर प्रदेश में ये हुआ था। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं। आप सभी का अगला प्रश्न है कि मोपला आंदोलन कब और कहां हुआ था? तो मोपला आंदोलन की बात करते तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का 1921 मालाबार केरल में हुआ था। और ये सारे प्रश्न स्टूडेंट आप सभी के लिए एग्जाम ओरिएंटेड लिया गया, ठीक है। और आप सभी के एग्जाम में ऐसे बहुत सारे प्रश्न हैं जो कि आज की इस क्लास में आपसे बताने वाला हूं कि आप लोग के एग्जाम में कैसे डायरेक्टली प्रश्न पूछे जाएंगे। अगला प्रश्न है कि स्वराज दल की स्थापना किसने की थी? तो स्वराज दल की स्थापना की बात करते तो मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा।
अगला प्रश्न है कि लखनऊ समझौता कब और किसके मध्य हुआ था? लखनऊ समझौता के बात करते हैं तो ये दिसंबर 1916 में कांग्रेस और मुस्लिम के बीच, मुस्लिम लीग के बीच ये समझौता किया गया था, ठीक है ना। अगला प्रश्न है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला महिला अध्यक्ष कौन थी? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष की बात करते हैं तो सरोजिनी नायडू आप सभी का राइट आंसर हो जाएंगी। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट, आप सभी का अगला प्रश्न है कि दांडी यात्रा कब शुरू हुई थी? तो दांडी यात्रा की बात करते हैं तो आप सभी के 12 मार्च 1930 को शुरू हुआ था, ठीक है ना। और आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखिएगा कि इसका अंत कब हुआ था, ठीक है ना। शुरू तो 12 मार्च 1930 को हुआ था, लेकिन इसका एंड पॉइंट क्या था आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगला प्रश्न है कि जंतु विज्ञान का जनक किसे कहते हैं? तो जंतु विज्ञान के जनक की बात करें तो अरस्तु को कहा जाता है। अगला प्रश्न, आगरा का किला किसने बनवाया था? तो अकबर आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं, करें किसके जन्म दिवस को खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है? किसके जन्म दिवस को खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो मेजर ध्यानचंद आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व पर्यावरण दिवस की बात करते हैं स्टूडेंट तो आप सभी के 5 जून को मनाया जाता है। और आप सभी के आरपीएफ एग्जाम में बात करें, आरपीएफ एग्जाम में आप सभी के डे और थीम से एक प्रश्न करंटली जरूर आप सभी के एग्जाम में पूछा जाएगा, ठीक है ना। अगला प्रश्न है कि चंपारण सत्याग्रह कब हुआ था? तो चंपारण सत्याग्रह की बात करते तो नौ उन्नीस अप्रैल 1917 को चंपारण सत्याग्रह हुआ था। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं आप सभी का अगला प्रश्न है कि राष्ट्रपति किसकी सलाह पर लोकसभा को उनकी अवधि के समाप्ति से पहले भंग कर सकता है? राष्ट्रपति किसकी सलाह पर लोकसभा को उसकी अवधि की समाप्ति से पहले भंग कर सकता है? तो प्रधानमंत्री आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। अगला प्रश्न है कि सांची का स्तूप किसने बनवाया था? ये भी क्वेश्चन काफी इंपोर्टेंट है, एग्जाम ओरिएंटेड बात किया जाए तो। तो सांची के स्तूप की बात करें तो सम्राट अशोक के द्वारा बनवाया गया था। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं आप सभी का अगला प्रश्न है कि राष्ट्रपति, ये तो ये क्वेश्चन करवा दिया गया, रिपीटेशन हो रहा है। चलिए अगला प्रश्न ये भी हो गया सम्राट अशोक। अगला प्रश्न है कि चलिए अगले प्रश्न पर बात करते हैं कि प्रसिद्ध चीनी यात्री फाह्यान ने भारत की यात्रा किसके शासनकाल में की थी, किया था? तो फाह्यान की बात करें तो चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में फाह्यान जो था भारत यात्रा को संपन्न किया था, ठीक है ना।
अगला प्रश्न है, रतौंधी रोग किस विटामिन की कमी से होती है? तो रतौंधी रोग की बात करें तो आपसी के विटामिन ए की कमी से होता है, विटामिन बी वन की कमी से बेरी बेरी होता है, ठीक है ना। आप सभी की बात करें आप सभी के गलगट रोग होता है, ठीक है ना। चलिए अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं। आप सभी का अगला प्रश्न है कि पोंगल किस राज्य का त्योहार है? और आप सभी के एग्जाम में 100% में गारंटी देता हूं कि आप सभी के त्योहार और नृत्य से आप सभी के एग्जाम में एक प्रश्न 100% पूछेगा कि कौन से राज्य का कौन सा नृत्य है। यहां पर पूछा गया कि पोंगल किस राज्य का त्योहार है, तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का तमिलनाडु, आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि महात्मा गांधी को गोली किसने मारी थी? तो महात्मा गोली सॉरी महात्मा गांधी की बात करते कि महात्मा गांधी जी को गोली किसने मारा था, तो नाथूराम रोग रोड से रोड से मारा था, रोड से, ठीक है ना, सॉरी गोडसे जो था इसका नाम था नाथूराम, जो कि महात्मा गांधी को गोली मारा था, ठीक है ना। अगला प्रश्न है कि गद्दर पार्टी की स्थापना कब और कहां हुई थी? तो गद्दर पार्टी की स्थापना की बात करते हैं नवंबर 1913 सैन फ्रांसिस्को अमेरिका में इसकी स्थापना किया गया था, गद्दर पार्टी की स्थापना। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट, उससे पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अभी तक आप सभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब कर साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि सब मोस्ट इंपोर्टेंट क्लास स्टूडेंट आप तक सबसे जल्द पहुंचते रहे। चलिए अगला प्रश्न है कि गद्दर पार्टी के नेतृत्व में बनी थी, किसके नेतृत्व में बनी थी? गद्दर पार्टी की स्थापना किसके नेतृत्व में किया गया था, किसके रेख देख रेख में किया गया था? तो लाल हरदयाल आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि गद्दर पार्टी के पहले अध्यक्ष कौन बने? तो गद्दर पार्टी के पहले अध्यक्ष की बात करते तो सोहन सिंह भख अबक खाना हो जाएंगे। अगला प्रश्न, महात्मा गांधी को कैंसर कैसर ए हिंद की उपाधि किसने नवाजा गया, से कब नवाजा गया? तो 1915 में इसे नवाजा गया था। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं। आप सभी का अगला प्रश्न है,
वही दिन से आवले छोड़
किस अधिवेशन में कांग्रेस के नरम दल और गरम दल में एकता हो गई? किस अधिवेशन में कांग्रेस के नरम और गरम दल में एकता एकता हो गई? तो लखनऊ अधिवेशन में ऐसा संभव हुआ था, ठीक है ना। अगला प्रश्न है कि मुस्लिम लीग और कांग्रेस ने मिलकर किस अधिवेशन में एक संयुक्त समिति का स्थापना किया? तो राइट आंसर हो जाएगा उसी का लखनऊ अधिवेशन, आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा।
चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट, आप सभी का अगला प्रश्न है कि राष्ट्रपति की शपथ कौन दिलवाता है इंडिया में? तो राष्ट्रपति के शपथ की बात करें तो आपसी के भारत के मुख्य न्यायाधीश के द्वारा राष्ट्रपति का शपथ होता है, ठीक है ना। अगला प्रश्न है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रीय आपातकाल के लिए प्रावधान है? भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रीय आपातकाल के लिए प्रावधान है? तो अनुच्छेद तीन सौ बावन आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि उच्च सदन राज्यसभा के कितने सदस्य हैं भारत के राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत किए जा सकता है? तो बारह आप सभी के सदस्य ऐसे जो कि राष्ट्रपति के द्वारा मनोनीत किए जा सकते हैं। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं, आप सभी का अगला प्रश्न है कि भारत का लघु संविधान किस संशोधन के रूप में भी जाना जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा बयालीसवां संशोधन को लघु संविधान के नाम से जाना जाता है। किस नाम से रूप जाना जाता है? तो बयालीसवें संशोधन को। अगला प्रश्न है कि जम्मू और कश्मीर राज्य विधानसभा का कार्यकाल है छह वर्ष। अखिल भारतीय सेवाओं के लिए नियुक्ति, नियुक्तियां किसके द्वारा की जाती है? तो राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं, शारदा अधिवेश अधिनियम संबंधित है तो बाल विवाह से। नीति आयोग के अध्यक्ष प्रधानमंत्री किस ग्रह को बौना ग्रह के नाम से जाना जाता है? तो प्लूटो को आपसी के बौने ग्रह के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न, भारतीय संविधान में कितने मौलिक अधिकारों का उल्लेख किया गया है? तो छह किया गया है, ठीक है ना। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं, आप सभी का अगला प्रश्न है कि किस अनुच्छेद किस अनुच्छेद को निलंबित नहीं किया जा सकता है आपातकाल के दौरान भी? तो ये अनुच्छेद 20 और 21 को निलंबित नहीं किया जा सकता है, वो चाहे आपातकाल हो या चाहे कुछ भी हो। अगला प्रश्न, भारत का पहला वायसराय कौन था? तो भारत के पहले वायसराय की बात करते तो लॉर्ड कैनिंग आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न, वाइस बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? भारत के राष्ट्रपति यानी कि थर्टी फाइव ईयर्स होना चाहिए। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं, नीति आयोग का गठन किसके स्थान पर किया गया है? निम्नलिखित संस्था आपसी का योजना आयोग हो जाएगा। भारत में रिट कितने प्रकार की होती है संविधान? तो पांच प्रकार के। भारतीय संविधान में कितने मौलिक कर्तव्यों का उल्लेख किया गया है? तो ग्यारह किया गया है। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं। अगला प्रश्न आप सभी का ध्यान दीजिएगा, कह कि भारतीय संविधान के में के चुनाव की पद्धति राष्ट्रपति को किस देश से लिया गया? तो आयरलैंड से लिया गया। और आप सभी के ऐसे प्रश्न बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं कि संविधान में, भारत के संविधान में कौन सा प्रावधान किस देश से लिया गया है। अगला प्रश्न है कि सरदार सरोवर बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो सरदार सरोवर बांध की बात करते हुए स्टूडेंट आप सभी के नर्मदा नदी पर बनाया गया है।
अगला प्रश्न है कि उच्च दाब क्षेत्र से भूमध्य सागर की ओर चलने वाली पवनों पवनें होती है, तो व्यापारिक पवनें होती है, ठीक है, ट्रेड वाइंड्स हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते करा कि सिवान झरिया कुंदेरमुख तथा सिंहभूम में लौ क्षेत्र कौन सा है? तो कुदेरमुख हो जाएगा, कुंदेमुख हो जाएगा। अगला प्रश्न है ओजोन परत स्थित है, तो समताप मंडल में हो जाएगा। अगला प्रश्न है पृथ्वी के निकटतम दूरी पर ग्रह है, तो शुक्र हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को बात करते करा मकर संक्रांति के समय कर्क रेखा पर दोपहर के सूर्य का उनतास उनतांश होती है, तो 66.50 हो जाएगा। अगला प्रश्न है वह सीमा जिसके बाहर तारे आंतरिक मृत्यु से ग्रसित होते हैं क्या कहलाती है? तो चंद्रशेखर सीमास कहलाता है, सीमास। चलिए अगले प्रश्न को बात करते हैं कि मरुस्थलीय पौधे की जड़ें किस कारण से लंबी हो जाती है? तो जड़ें पानी की तलाश में लंबी हो जाती है, यानी पानी के तलाश में क्या करती है मरुस्थलीय पौधे के जो जड़ें होती है वो काफी लंबी होती चली जाती है, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न आपसी का कि मरुस्थलीय ये तो हो गया, आपसी के संयुक्त अरब अमीरात की राजधानी अबू धाबी हो जाएगा। केंद्रीय खनन अनुसंधान कहाँ पर है? तो धनबाद हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भू भूगोल में नौ नियम नियतिवाद के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो जी रेट ने। अगला प्रश्न, नागार्जुन सागर परियोजना भारत के किस राज्य में है? तो आंध्र प्रदेश में। सवाना घास के मैदान कहाँ पर है? तो अफ्रीका में हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न आपसी का कि किस तिथि को सूर्य मकर रेखा पर होता है जिसके दक्षिणतम गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन तथा उत्तरी गोलार्ध में सबसे बड़ी रात होती है? तो 22 दिसंबर आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है तंबाकू का सर्वाधिक उत्पादन भारत के किस राज्य में होता है? तो आंध्र प्रदेश आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है भारत का द्वीपों सहित समुद्री सीमा की कुल लंबाई आप सभी के यहाँ पर हो जाएगा सात हजार पाँच सौ सोलह पॉइंट फाइव किलोमीटर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारत के कुल भूभाग का कितना प्रतिशत भाग पर्वतीय है? तो आप के ग्यारह प्रतिशत हो जाएगा। अगला प्रश्न, दक्षिणी ध्रुव पर जाने वाला विश्व का प्रथम व्यक्ति कौन था? तो एडमसन नॉर्वे का हो जाएगा, ठीक है। और आपसे पास क्वेश्चन है, ठीक है ना, यहीं पर तक एंड करता है एंड देखते हैं आगे वाला प्रश्न क्या है। आगे कह रहा है कि आपसी का कि विश्व में सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित उस ज्वालामुखी का नाम क्या है जिसकी ऊंचाई 6960 मीटर है? तो अंको अंकों का गुआ, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न है कि ग्रीनलैंड ग्रीनलैंड तथा अमेरिका के मध्य बहने वाली ठंडी जलधारा को क्या कहते हैं? तो कोल्ड वाल कहते हैं। अगला प्रश्न है घना बग, बग, बगरिया तथा सक्रिया लोक नृत्य किस राज्य के प्रमुख लोक नृत्य? तो राजस्थान को हो जाएगा। अगला प्रश्न, land of gold golden fleece किसे कहते हैं? तो ऑस्ट्रेलिया को कहते हैं। अगला प्रश्न है कि विश्व की सबसे गहरी गुफा एंटेया कनाडा की लंबाई कितनी है? तो 1500 मीटर हो जाएगी। तो आज के क्लास को स्टूडेंट यहीं तक एंड करते हैं। आप सभी को क्लास कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आप सभी क्लास अच्छा लगे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसा मोस्ट इंपोर्टेंट क्लास स्टूडेंट आप तक सबसे जल्द पहुंचते रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में student. Thanks for watching my class.